Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacotherapeutics का नया चैप्टर हेमेटोलॉजिकल डिसऑर्डर, है ना, जहां पे हम लोग ब्लड संबंधित कुछ बीमारियां बहुत सारी होती है, हमारे कोर्स में दो ही हैं, ठीक है ना, खून से लेकर कुछ प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। जिसमें पहला है हमारे पास iron deficiencyanemia. Anemia क्या होता है? खून की कमी हो जाना, यानी कि मोटा मोटा बात करें हम रेड ब्लड सेल्स का बॉडी में कम हो जाना, वही क्या कहलाता है? Anemia कहलाता है, ठीक है। तो हेमेटोलॉजिकल डिसऑर्डर में हमारे पास पहला टॉपिक है iron deficiencyanemia. तो हम पहले anemia को थोड़ा समझ लें, anemia क्या होता है, ठीक है। तो उसकी डेफिनेशन मैंने यहाँ पे क्लियर करी है। Anemia क्या है? Anemia is a condition, एक कंडीशन है in which you lack enough healthy red blood cells. Simple सी बात है, बॉडी में आरबीसी की कमी हो जाएगी, खत्म। To carry adequate oxygen to your body tissue. अब आरबीसी कम हो जाएंगे तो बॉडी में डिफरेंट सेल्स और टिश्यू के पास ऑक्सीजन कौन लेके जाता है? आरबीसी लेके जाता है। आरबीसी कमी हो जाएगी तो सांस सांस लेने में थोड़ी कई बार दिक्कत आ सकती है और दू-, दूसरी तरह की प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। Having anemia also refer to as low haemoglobin. Anemia होता है तो हम लोग उसको क्या बोल देते हैं? लो हीमोग्लोबिन के नाम से भी जानते हैं। अगर हीमोग्लोबिन लो है तो कहीं ना कहीं आपका anemia के लक्षण हो सकते हैं। Can make you feel tired and weak, है ना। ऑक्सीजन कौन लेके जाता है? आरबीसी लेके जाता है। उसकी कमी हो रखी है, बहुत जल्दी जल्दी काम करोगे अगर तो ऑक्सीजन उतनी जल्दी सप्लाई नहीं हो पाएगी और हम लोग थका हुआ फील करेंगे। There are many forms of anemia, कई सारे फॉर्म्स होते हैं, ठीक है, और उनके अपने अपने कारण होते हैं। अगर हम बात करें anemia के जो अलग अलग टाइप है, तो एक iron deficiencyanemia जो अपने कोर्स में है, मेगलोब्लास्टिक anemia अपने सिलेबस में दे रखा है, पर्नीशियस anemia कोर्स में नहीं है, हेमरेजिक anemia कोर्स में नहीं है, हीमोलिटिक anemia कोर्स में नहीं है। तो देख लें iron deficiencyanemia में क्या है, हमारे बॉडी से आयरन की कमी हो जाती है, है ना। आयरन हीमोग्लोबिन में क्या पाया जाता है? आयरन पाया जाता है। हीमोग्लोबिन या यूं कह लें हीमोग्लोबिन किसका बना हुआ होता है? आयरन का बना हुआ होता है, ठीक है ना। मेगलोब्लास्टिक anemia में क्या होता है? Less intake of vitamin B twelve and folic acid, जिसकी वजह से होता क्या है, जब विटामिन बी ट्वेल्व और फॉलिक एसिड कम लेते हैं तो आरबीसी प्रॉपर बन नहीं पाती हमारी बॉडी में। बात समझ में आ रही है? पर्नीशियस anemia क्या है? Inability of stomach to absorb vitamin B twelve. ये ट्वेल्व ऊपर चला गया, ट्वेल्व नीचे कर लेते हैं, है ना। स्टमक की इनएबिलिटी हो जाती है, क्यों? विटामिन मतलब बी ट्वेल्व तो बहुत खा रहे हैं हम लोग, हमारी बॉडी में जा रहा है, लेकिन स्टमक उसे एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा। हेमरेजिक, चोट वोट लग जाती है, excessive loss of RBC through bleeding, चोट लग गई है, मेंस्ट्रुएशन में बहुत ज्यादा ब्लड, अ, लॉस हो गया है, या स्टमक अल्सर है, ठीक है ना, मेंस्ट्रुएशन है तो ब्लड का बॉडी से बहुत ज्यादा लॉस हो जाएगा तो हेमरेजिक anemia हो जाता है। हीमोलाइटिक anemia यानी कि आरबीसी का टूटना, लाइटिक मतलब क्या होता है? <coughs> टूटना, ठीक है। थैलेसेमिया anemia, इसकी दो कैटेगरी है, thalassemia anemia less synthetic synthesis of haemoglobin, haemoglobin का कम बनना, और sickle cell anemia, RBC become sickle shape. Class twelfth में पढ़ा होगा ये तुम लोगों ने, है ना। आरबीसी हमारा गोल होता है और सिकल शेप में कुछ इस टाइप से हमारा सेल हो जाता है आरबीसी, तो प्रॉपर वर्क नहीं कर पाता है। कोर्स में नहीं है, खैर छोड़ो। Aplastic anemia, destruction of red bone marrow, जहां पर हमारा आरबीसी फॉर्म हो रहा है वहीं पर ये क्या होता है, रेड बोन मैरो क्या हो जाएगा, ये डिस्ट्रक्शन हो जाएगा। ये बात समझ में आ रही है? रेड बोन मैरो क्या हो जाएगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा, तो वहां पर क्या आरबीसी हमारा कम बनेगा। तो खैर सबकी डेफिनेशन एक लाइन में मैंने दे दी है, और करना क्या है हमको, केवल अपने दो जो टॉपिक हैं उनके ऊपर हमको फोकस करना है, और वो दो टॉपिक कौन से हैं, iron deficiency anemia और मेगालोब्लास्टिक anemia. शुरू करें। Iron deficiency anemia, अब डेफिनेशन क्लियर होगी, माइंड में सेट हो गया, आयरन की कमी होना। The most common type of anemia, सबसे कॉमन मतलब आमतौर पर यही पाया जाता है anemia के रूप में, caused by shortage of iron in your body, हमारी बॉडी में आयरन की कमी हो जाएगी तो anemia हो जाता है। Your bone marrow needs iron to make haemoglobin, समझो बात को, हमारा जो बोन मैरो है उसको आयरन चाहिए होता है जिससे कि वो हीमोग्लोबिन बना पाए, यानी कि हीमोग्लोबिन के सिंथेसिस के लिए बोन मैरो को आयरन चाहिए। अब आयरन जो है वो है ही नहीं, मिल ही नहीं रहा किसी वजह से, तो iron deficiency anemia हो जाएगा। विदाउट एडिक्वेट, एडिक्वेट क्या होता है, पर्याप्त, बिना पर्याप्त आयरन के your body can't produce enough haemoglobin for red blood cells, वो इतना हीमोग्लोबिन बना ही नहीं पाएगा जो कि आरबीसी को चाहिए होता है ना, आरबीसी के अंदर हीमोग्लोबिन पाया जाता है। बात समझ में आई? आरबीसी नहीं बन रहा है, हीमोग्लोबिन बनने की बात हो रही है, आरबीसी के अंदर हीमोग्लोबिन पाया जाएगा, ठीक है। एटियोलॉजी बात करें तो पहली है, बड़ी कॉमन सी बात है कि नीड बढ़ जाती है। क्या बढ़ जाती है? नीड। नीड कब कब बढ़ जाती है? एडोलसेंस, हम लोग बड़े ग्रोथ ले रहे हैं, मेंस्ट्रुएशन जब फीमेल्स में ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है, प्रेगनेंसी के टाइम बढ़ जाएगी, लैक्टेशन के टाइम बढ़ेगी, कैंसर होता है तो जब दवाइयां वगैरह चलती है उसकी वजह से आयरन का लॉस काफी होता है। तो बॉडी में जब जब आयरन की नीड बढ़ेगी और हम उसे पर्याप्त मात्रा में आयरन नहीं दे पाएंगे तो iron deficiency anemia हो जाएगा। इनसफिशिएंट इंटेक, वीगन डाइट, आजकल लोग वीगन डाइट को बहुत ज्यादा फॉलो कर रहे हैं। वीगन समझते हो, पहले बता चुका हूं मैं, जिसमें आप एनिमल और एनिमल का बना हुआ कोई भी प्रोडक्ट इस्तेमाल नहीं करेंगे, यानी कि दूध, मक्खन, पनीर कुछ भी इस्तेमाल नहीं करेंगे, सिर्फ और सिर्फ खाने पर आ जाएंगे, है ना, कंदमूल टाइप, बिल्कुल आदि मानव टाइप चले जाओगे, लेकिन आदि मानव तो खैर मांस खाता था। लेकिन अब क्या है, इतने हजार सालों के इवोल्यूशन में जब हम लोग बिल्कुल वीगन पे आ जाते हैं तो हमारी बॉडी में सब्जियां कई बार वो पूरी पर्याप्त चीजों को कवर अप नहीं कर पाते हैं, अगर आप फिजिकली थोड़े से ज्यादा एक्टिव हो जाते हैं तो। लिमिटेड डाइट, कई बार क्या होता है खाना पर्याप्त नहीं मिलता है, ठीक है ना, जैसे हम लोग कह सकते हैं माल न्यूट्रिशन हो रहा है तो डाइट प्रॉपर नहीं हो पाती है, या माल न्यूट्रिशन हो गया है, ठीक है, या ये कंडीशन हो जाएगी, या फिर क्या हो जाएगा डिक्रीज्ड एब्जॉर्प्शन, एब्जॉर्प्शन नहीं होगा हमारी बॉडी में प्रॉपर, यानी कि हाई गैस्ट्रिक पीएच। हम देखेंगे अभी इसकी पैथोजेनेसिस में पीएच का लेवल जब बढ़ जाता है ना, हमारी स्टमक का पीएच कितना रहना चाहिए, 1.8 के आसपास होता है, इस पीएच पर आयरन बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब होता है।
लेकिन अगर ये पीएच बढ़ करके थ्री हो जाए, फोर हो जाए, फाइव हो जाए तो आयरन एब्जॉर्ब नहीं होगा। जो भी हम आयरन खा रहे हैं या आयरन से रिलेटेड कोई चीज खा रहे हैं तो ये एब्जॉर्ब नहीं होगा। गैस्ट्रिक सर्जरी हो रखी हो पेट की, ठीक है, या विटामिन सी की डेफिशिएंसी हो, तीनों ही केस में क्या होगा, आयरन प्रॉपर एब्जॉर्ब नहीं होता है। क्लियर है बातें? तो ये तो होगी अपनी एटोलॉजी। पैथोजेनेसिस समझते हैं तो बड़ा सिंपल है पैथोजेनेसिस, ध्यान देना थोड़ा सा बस, ठीक है। देखो स्मॉल क्रोनिक ब्लीड, शुरुआत देखते हैं कहां से हो रही है, है ना। अल्टीमेट देखो क्या हो रहा है, या तो इंक्रीज आयरन लॉस हो जाएगा, या डिक्रीज आयरन एब्जॉर्प्शन हो जाएगा, या इंक्रीज नीड हो जाएगी, या डिक्रीज इंटेक है। कारण वही चार हैं जो ऊपर हमने देखे थे। आयरन का लॉस बढ़ गया, आयरन एब्जॉर्प्शन गिर गया, नीड बढ़ गई है, आयरन का इंटेक कम कर दिया है। अब कहां कहां से स्टार्ट हो रहा है? Small chronic bleed, example menorrhagia, peptic ulcer, GI tract, इन सब की वजह से क्या हो रहा है, ब्लीडिंग हो रही है, इसकी वजह से लॉस हो रहा है। Rapid massive acute blood loss, है ना, जिस समय बर्थ वगैरह देते हैं उस समय बहुत ज्यादा ब्लड का लॉस हो जाना। एक्सेसिव ब्लड डोनेशन, या आप बहुत ज्यादा ब्लड को डोनेट करते हो, बहुत ज्यादा, साल में दो बार कहा जाता है, छह छह महीने पर। कुछ लोग होते हैं ना दो दो महीने पर कर दे रहे हैं, वो गलत हो जाएगा। इन सब की वजह से क्या हो जाएगा, इंक्रीज आयरन लॉस हो जाएगा। अगला एक कंडीशन ये हो गई। अब एब्जॉर्प्शन की बात कर लें, इंक्रीज पीएच जो अभी हम बात कर रहे थे, है ना, iron needs acidic stomach environment, iron को एसिडिक एनवायरनमेंट चाहिए होता है एब्जॉर्प्शन के लिए, to be converted into more absorbable F two, है ना, फेरस फॉर्म में, इस फॉर्म में एब्जॉर्ब होता है। एसिडिक पीएच होगा तो आयरन एफ थ्री से एफ टू में कन्वर्ट हो जाएगा। एंटासिड अगर खा रहे हो, पीपीआई खा रहे हो, है ना, या पैराइटल सेल डिसफंक्शन है, उस केस में आयरन का एब्जॉर्प्शन गिर जाएगा। Ingestion competitor for iron transport, अगर हम कोई चीज ऐसे खा रहे हैं जो आयरन ट्रांसपोर्ट का कॉम्पिटिटर है, जैसे कि कैल्शियम, लीड या कोबाल्ट, तो ये पहले एब्जॉर्ब होंगे, आयरन बाद में एब्जॉर्ब होगा, ठीक है। सीलियक डिजीज है ना, विलस एट्रोफी, सीलियक जो हमारे, अ, जो डिजीज होती है सिक्कम वगैरह में पाई जाती है, ठीक है, वो डिजीज हो जाए। Surgical resection of part of GI, है ना, सर्जिकली पार्ट जीआई का कोई पार्ट रिसेक्ट कर दिया गया है, काट दिया गया है, उसे हटा दिया गया है, ठीक है। Ingesting plant metabolite that chelate iron, हम कोई ऐसा प्लांट खा रहे हैं जो आयरन को चिलेट कर दे, चिलेट मतलब समझते हो ना, हम लोग पढ़ चुके हैं चिलेशन, वो आयरन को पकड़ लेगा, एब्जॉर्ब नहीं होने देगा। इन सब की वजह से आयरन का एब्जॉर्प्शन क्या कर जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा। अब तुमको कोई जरूरी नहीं कि सारे लिखो, कोई एक या दो याद करके लिख सकते हो, इसमें जरूरी नहीं है सारे लिखो, एक दो तीन कंडीशन दे रखी, कोई एक या दो याद रखोगे। तीसरा, नीड कब कब बढ़ जाती है, rapid growing of kids, kids बहुत जल्दी से बढ़ रहे हैं, लैक्टेशन हो रहा है या प्रेगनेंसी हो रही है, ठीक है। आयरन का इंटेक डिक्रीज कब कर जाएगा, वेजिटेरियन या वीगन डाइट, जो वेजिटेरियन है उनका भी आयरन का इंटेक डिक्रीज कर सकता है। इन सब कंडीशन में क्या हो जाएगा, आयरन की कमी होगी। जब और जब आयरन की कमी हो जाएगी तो क्या होगा अगला step, lack of iron In the body specially in bone marrow. तो बॉडी के इन सब कंडीशन की वजह से हमारी बॉडी में आयरन की कमी होना स्टार्ट हो जाएगी, और खास करके बोन मैरो में जहां पर कि हमारा हीमोग्लोबिन बन रहा है वहां कमी हो जाएगी। बॉडी में कमी हुई, बॉडी कमी होने के साथ साथ कहां कमी हो जाएगी, बोन मैरो। तो इसको तुम लोग सिंप्लीफाई कैसे कर सकते हो, ठीक है, डिक्रीज इन बॉडी, उसकी वजह से क्या हो जाएगा, डिक्रीज इन बोन मैरो, ठीक है ना। लार्जेस्ट बॉडी आयरन रिजर्व, जहां पे आयरन रिजर्व होता है हमारा। आगे आते हैं, not enough iron to synthesize haem, haem नहीं बन पाएगा क्योंकि उतना आयरन हमारी बॉडी में मौजूद नहीं होगा। नॉट इनफ हीमोग्लोबिन, इसकी वजह से हमारी बॉडी में हीमोग्लोबिन पर्याप्त नहीं बनेगा। Insufficient haemoglobin reduces synthesis of RBC, अगर इनसफिशिएंट हीमोग्लोबिन कम हो गया तो आरबीसी कम बनेगा बोन मैरो में, अल्टीमेटली क्या बन जाएगा, anemia हो जाएगा। यानी कि जब हीमोग्लोबिन की मात्रा 120 ग्राम पर लीटर कम हो जाएगी या 140 ग्राम कम हो जाएगी मेल में या फीमेल में, तो क्या हो जाएंगे, anemia क्रिएट हो जाती है और उसके सिम्टम्स स्टार्ट हो जाएंगे, पैथोजेनेसिस क्रिएट होगी हमारी anemia, ठीक है। अब क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन की बात कर लें, क्या क्या लक्षण दिखाई देने शुरू स्टार्ट हो जाते हैं। ब्रिटल नेल, नेल ऐसे करो टूट जाएंगे चटपट, जैसे नहीं कोई हार्ड चीज वैसे ना कोई, जैसे हम कह लें प्लास्टिक की कोई चीज होती है या कांच जैसे, ऐसे कांच नहीं कहेंगे, ऐसे नहीं किसी लकड़ी को तोड़ दो, ब्रिटल जिसको इजीली टूट जाए। स्पून शेप नेल्स हो जाएंगे, थोड़ा सा ना स्पून शेप ऐसे गड्ढे टाइप के पड़ जाएंगे इस टाइप से। Atrophy of papillae of tongue, tongue में जो पेपिले हमारे जो टेस्ट बड्स होते हैं वो क्या होंगे, टूटना शुरू हो जाएंगे। एंगुलर स्टोमेटाइटिस, यहां पर ये ये चीज है, यहां पर कट लगना स्टार्ट हो जाता है, देखा होगा तुम लोगों ने, तो यहाँ पे कुछ लोगों के कट लगे रहते हैं, ठीक है। ब्रिटल हेयर, हेयर को ऐसे पकड़ोगे ऐसे चूरा चूरा में बदल, बदल जाएगा। बात समझ में आ गई। अब नॉन फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट, इसका तो बहुत आसान है। नॉन फार्माकोलॉजिकल हम लोग क्या करना है, आयरन रिच डाइट खानी है। क्या खानी है, आयरन रिच डाइट खानी है। अब आयरन रिच डाइट के यहाँ पे हमने सोर्स दे दिए, मीट है, पोल्ट्री है, फिश है, लीफी ग्रीन वेजिटेबल्स हैं और कुछ दालें वगैरह हैं। तो ये याद कर लोगे कोई भी दो चार, ठीक है ना, सारे याद नहीं करोगे, कर ही नहीं पाओगे, बहुत ज्यादा हो जाएगा। तो कुछ याद करने बेटा। देखो अब सोर्स अगर नॉन फार्माकोलॉजी मैनेजमेंट आ गया या सिंपल क्वेश्चन आ गया मैनेजमेंट में, तो हमें क्या देना, iron rich diet, meat, beef, pork, lamb, poultry, chicken, duck, fish, shellfish including clams और मसल्स, ठीक है, then leafy green vegetables, then legumes, उसके अंदर कुछ एग्जांपल दे दोगे तो दो दो एग्जांपल पर्याप्त होते हैं, ठीक है। हम बहुत सारे इसलिए देते हैं ताकि ज्यादा ज्यादा इनमें से जो अच्छा लगे वो याद कर पाओ। ये भी पसंद ना हो तो गूगल पर डाल दो, खटाक से मिलेगा, ठीक है ना। याद होने से मतलब है, अच्छे नंबर लाने से मतलब है। नेक्स्ट फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट की बात करें अगर हम लोग, तो ऑब्वियसली बात है हमें आयरन चढ़ाया जाता है बॉडी में, आयरन की टैबलेट्स और आयरन के इंजेक्शन लगेंगे। अब वो किस किस रूप में होते हैं ये देख लो। ओरल थेरेपी यानी कि आपको क्या है, टैबलेट वगैरह दी जाएगी, फेरस सल्फेट के फॉर्म में, ferrous sulphate desiccated, ferrous gluconate या फेरस फ्यूमरेट, है ना। तो ये क्या है, टैबलेट के रूप है हमारे पास। Treatment with oral iron should be continued for three to six month, तीन से छह महीने दिया जाएगा to correct the anaemia and replenish iron store. Replenish मतलब वापस से जो आयरन का भंडार खाली हो गया है वो वापस से रिप्लेनिश हो जाए, भर जाए।
पेरेंटल आयरन थेरेपी, यानी कि कई बार कंडीशन ऐसी होती है कि हम पेट हमारा गड़बड़ है, अल्सर है पेट में या पेट का ऑपरेशन वगैरह हुआ है, तो टैबलेट खाओगे तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। उस केस में पेरेंटल है ना, खून में नसों में डायरेक्ट हमें इंजेक्शन चढ़ाया जाएगा। रिजर्व, ये थेरेपी किसको दी जाती है? Reserve for patient who are unable to tolerate और एब्जॉर्ब ओरल आयरन। ये उनको दिया जाता है जो टॉलरेट नहीं कर सकते ओरल आयरन को, है ना, खा नहीं सकते हैं। And patient with extensive chronic blood loss, या जिनका बहुत ज्यादा लॉस हो गया तो टैबलेट को कवर अप नहीं कर पाया, कर पाएगा, हमें डायरेक्ट उसको ब्लड में देना पड़ेगा, ठीक है। Who can not be maintained on oral iron alone, इसको हम, इन लोगों को हम लोग केवल आयरन, ओरल आयरन के ऊपर छोड़ नहीं सकते हैं। अब कौन कौन आ गया इसमें? आयरन डेक्सट्रन याद कर लोगे, आईवी और आईएम दिया जाता है, ठीक है। Stable complex of ferric hydroxide and low molecular weight dextran क्या होता है? तो ये इसका आगे दे रखा कि होता क्या है, इसके अंदर 50 एमजी एलिमेंटल आयरन होता है, ठीक है। तो ये ना भी याद करोगे चलेगा, आयरन डेक्सट्रन केवल याद कर लोगे तब भी चल जाएगा, ठीक है ना। आ, ठीक है, आयरन, अच्छा फिर उसके बाद कौन आ गया हमारे पास? Iron sucrose complex and iron sodium gluconate complex, ये भी आईवी दिया जाता है, ये अल्टरनेट प्रिपरेशन है, ये नाम याद कर लोगे केवल। अब ये कह रहा है कि जो आयरन ग्लूकोनेट है has less allergic reaction as compare to iron dextran. जो आयरन ग्लूकोनेट है वो लोगों में उतना रिएक्टिव नहीं है, मतलब कि रिएक्शन नहीं करता है, सेफ है। बट वहीं पे कह रहा है iron sucrose has also less side effect even if there is a prior history of reaction to iron dextran. Iron dextran जो है वो कहीं ना कहीं लोगों में रिएक्शन साइड इफेक्ट ज्यादा शो करता है, साइड इफेक्ट मतलब रिएक्शन कर जाता है बॉडी में जाकर के, ठीक है। तो आयरन डेक्सट्रन का risk of hyper sensitivity reaction, iron dextran के साथ एक रिस्क रहता है, ठीक है, हाइपर सेंसिटिविटी का। Small test dose of iron dextran should always be given before full IM और आईवी डोज आर गिवन. हमेशा पहले थोड़ा सा एक डोज चला के देखेंगे, देखेंगे बॉडी में कोई रिएक्शन तो नहीं हो रही है, उसके बाद ही हम पूरी डोज देते हैं, अदरवाइज नहीं देंगे। तो केवल ये तीन नाम याद रख लोगे पर्याप्त है हमारा फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट के लिए। क्लियर है? ओके, तो ये था हमारा छोटा सा लेक्चर, बहुत ज़्यादा टफ नहीं था, चीज़ें याद करने वाली थी, सारी बातें हमको यहाँ पता थी लगभग लगभग। फिर कहता हूँ जितना सिलेबस में है उतना ही फोकस करेंगे, उतना ही हम याद करके चलेंगे, ठीक है ना। बात समझ में आई, ठीक है ना। और ये अपना ऐप है, अब तो जग जाहिर है, सब लोग जान रहे हैं इसको, बढ़िया बच्चे इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है, इससे फायदा उठा रहे हैं। ये मेरा नंबर है, इससे ही फायदा उठा रहे हैं, कॉल करते हैं मेरे को और अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। लेक्चर और नोट्स, लेक्चर यूट्यूब पे तो देख ही रहे हो, नोट्स उसके डिस्क्रिप्शन में होता है बेटा, डिस्क्रिप्शन जहां लेक्चर की हेडिंग होगी उसे क्लिक करोगे तो डिस्क्रिप्शन खुल जाएगा, ठीक है। बात बाकी हमारे कोर्स की फीस मात्र ग्यारह सौ रुपए है, ठीक है। ऐप के अंदर ये सारी फैसिलिटी आपको मिल जाती है, इसका यूज कर सकते हैं। और सबसे बड़ी चीज क्या करना है, रिवाइज करना है, पढ़ना है, ओके। पढ़ोगे ना और रिवाइज करोगे, ओके। All the best.